Hello guys, welcome to my YouTube channel technical Pathak ji. कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, जैसा कि दीपावली आने वाली है तो मैं आपको एडवांस में ही दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं दे रहा हूं। और दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने पिछले दिनों देखा होगा कि हमारे देश में एक मूवी आ रही है adipurush, जिसका कि टीजर अभी अभी लॉन्च हुआ है। दोस्तों, adipurush का टीजर जब से लॉन्च हुआ है तब से मानो कि सोशल मीडिया पे इस टीजर को देखकर उसके आलोचकों की एक बाढ़ सी आ गई है। तो हो भी क्यों ना, आखिर ये जो मूवी है वो हमारी धार्मिक आस्थाओं से जुड़ी हुई है। तो दोस्तों, ये जो adipurush का टीजर लॉन्च हुआ है, इस पर बहुत से लोगों ने अपनी बहुत सारी प्रतिक्रियाएं दी हैं, जिसमें कि जो हमारी पिछली ramayan है, mahabharat है, जो अभी के टाइम में ब्रॉडकास्ट हुए थे आपके कोरोना काल में, तो उनकी इतनी ज्यादा टीआरपी थी कि बहुत ज्यादा टीआरपी थी। जो इतने पुराने समय में बने हुए ramayan और mahabharat है और आज के समय में सन 2020 में, 21 में या 22 में चल रहे हैं और उनकी इतनी ज्यादा टीआरपी होती है, तो आप खुद समझ सकते हैं कि उन कलाकारों ने, उस समय के कलाकारों ने इन किरदारों को किस तरीके से जिया होगा और जो इसके डायरेक्टर होंगे उन्होंने किस तरह की सोच के साथ में इसको डायरेक्ट किया होगा कि लोग बाग आज भी इसको देखना पसंद करते हैं। लेकिन दोस्तों, जो adipurush movie आई है उसके अंदर जो लुक्स को लेकर, भगवान ram के लुक्स को लेकर और रावण के लुक्स को लेकर, हनुमान के लुक्स को लेकर हर तरीके से जो है आलोचना हो रही है। पता नहीं दोस्तों, bollywood में ये क्या आजकल प्रचलन चल गया है कि ये हर बात में सनातन धर्म को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा दोस्तों, जो इसमें वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है वो भी इतना अनप्रोफेशनल और अनमेच्योर वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है कि एक बच्चा भी इसको देखकर बता सकता है कि ये सब कुछ पूरे तरीके से बिल्कुल नकली दिख रहा है। दोस्तों, आप ये सोचेंगे कि मैंने आखिर ये बात क्यों उठाई या फिर मैं भी इस चर्चा का हिस्सा क्यों बनने जा रहा हूं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मैंने भी जो हमारी अपनी स्थानीय रामलीला होती है हर साल दशहरे से पहले, आपको पता ही होगा कि दशहरे से 10-15 दिन पहले रामलीला शुरू होती है। तो यहाँ पर हमारे यहाँ पर जो स्थानीय रामलीला होती है दोस्तों, पिछले 20 साल से, जी हाँ दोस्तों, मैं भी उसमें पिछले 20 साल से पूरे तरीके से सक्रिय हूं। यहां तक कि जो सीता माता का लीड रोल है हमारी रामलीला के अंदर, मैंने उसका कैरेक्टर प्ले किया है, लगातार 20 साल से करता आ रहा हूं। 20 साल पहले स्टार्ट किया था, सन 2003 से करता हुआ, अब सन 2022 में भी मैंने दोस्तों सीता का रोल प्ले किया है। यही वजह है दोस्तों कि मैंने भी इस मूवी के टीजर पर या फिर जो चर्चा बनी हुई है हमारे देश के अंदर, इस पर मैंने भी अपने कुछ राय, कुछ विचार बनाकर आपको प्रकट किए हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं हमारे जो arun govil जी हैं, जिन्होंने ramayan में ram का रोल अदा किया है, उनका इस बारे में क्या कहना है, क्या विचार है।
दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, ramayan, mahabharat, श्रीमद् भागवत जैसे जितने भी ग्रंथ हैं, शास्त्र हैं, ये हमारी सांस्कृतिक और धार्मिक धरोहर है, ये हमारी संस्कृति है, ये हमारी जड़ है। सारी मानव सभ्यता के लिए ये नींव के समान है और न तो नींव को हिलाया जा सकता है और न ही जड़ को बदला जा सकता है। दोस्तों 500 साल के संघर्ष, अथक प्रयत्न और जद्दोजहद के बाद, न जाने कितना रक्त बहाने के बाद हमें ram मंदिर के पक्ष में निर्णय मिला और वहां एक भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है। अप्रिशिएट करने वाली बात यह है कि मंदिर को भव्यता देने के साथ साथ उसकी आत्मा और मौलिकता को ज्यों का त्यों रख कर यह मंदिर बन रहा है। हमें अपनी सभी सांस्कृतिक और धार्मिक धरोहरों और मान्यताओं को जैसी वो है वैसी ही बनाए रखना चाहिए। उनमें किसी भी तरह के बदलाव की न तो जरूरत है, न करना चाहिए और न ही किसी को किसी और को करने देना चाहिए। हमारी इन धार्मिक सांस्कृतिक मान्यताओं और परंपराओं को किसी भी तरह का कोई नयापन देने की आवश्यकता नहीं है।
और इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि हमारे जो mukesh khanna ji हैं, जिन्होंने mahabharat में bhishma pitamah का रोल किया है और ऐसा किया है कि लोग उसे कभी भी नहीं भूल सकते शायद, या कोई कलाकार पता नहीं उस किरदार को अब कर पाए या नहीं कर पाए। तो दोस्तों उनका इस बारे में क्या कहना है, आइए उसको भी सुनते हैं।
अगर आप बात करते हैं ओपनली ramayan की, तो जाहिर है कि आप ramayan का फायदा उठाना चाहते हैं। पहली बात, ramayan के लोगों की आस्था का फायदा उठाना चाहते हैं कि हम ramayan लेकर आ जाए, बोला है आइए आपका तो स्वागत है। लेकिन बाद में ये कहना कि मैं रावण के कैरेक्टर को चेंज करना चाहता हूं, तो मैं समझता हूं जो भी सही मायने में हिंदू होगा वो उसके कान खड़े हो जाएंगे, एंटेना खड़ा हो जाएगा। जैसे मेरा भी हुआ, मैं भी बोला, मैंने कहा कि आपने who the hell are you to change the characterization of our characters. आप अपने धर्म का किसी एक कैरेक्टर का कैरेक्टर चेंज करके दिखा सकते हैं? मैंने वीडियो बनाई थी उस वक्त। आज मैंने ये महसूस किया कि इन्होंने not only saifali khan की बात सही साबित हुई है, दो दूसरे कैरेक्टर्स आए हैं उस पर भी विवाद खड़ा हो जाएगा, ये दिख रहा है मुझे। मैं उनमें से नहीं हूँ जो विवाद क्रिएट करना चाहते हैं, पर मैं उन लोगों को ताकीद करना चाहता हूँ कि आज की इस माहौल में जब जगह जगह पर फिल्मों का बॉयकॉट हो रहा है, आप एक फिर से अपनी उंगली दे रहे हो, लोग पोंछा पकड़ लेंगे, आप क्यों कर रहे हैं? क्या समझदारी क्या आपने अपनी जेब में रख दी है क्या? आप फिर उस धर्म के मखौल तो नहीं कहूंगा इसको, लेकिन उसको थोड़ा सा विभत्स रूप में दिखाने की कोशिश है। न ram ram दिख रहे हैं, न रावण रावण दिख रहा है, न हनुमान जी हनुमान दिख रहे हैं। क्या सोचकर आप कर रहे हैं? फिर आप कहेंगे कि भाई हम अभिव्यक्ति की आजादी है। My foot, अभिव्यक्ति की आजादी आप अपने धर्म के खिलाफ भी यूज करके दिखाइए ना।
दोस्तों, आपने देखा कि इन महान दिग्गज कलाकारों ने इस मूवी के बारे में, इसके टीजर के बारे में क्या कहा। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें। आपका इस मूवी के बारे में, इस मूवी के टीजर के बारे में और इसमें जो VFX का इस्तेमाल किया गया है उसके बारे में क्या विचार है, प्लीज कमेंट करके अवश्य बताएं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।